नमस्कार आप देख रहे हैं नया भारत दर्पन समाचार और मैं हूँ आपके साथ जोती कनोजिया यह रुख करते हैं खबर कियों मद्रप्रदेश जिला शेहडोल के बियोहारी विदान सभा के अंतरगत बियोहारी पुलिस कर्मियों पर जानलेवा हमला फरार वारंटी को पकरने के पुलिस कर्मियों पर जानलेवा हमला परार वारंटी के परिवार वापडोस के लोगों ने किया हूंगा हमला करने वाली 12 लोगों के खिलाब पुलिस ने किया मामला दर्च चार को किया गरफतार दियोहारी थरा छेतर के ग्राम साखी की देखनी जिले भर में अभियान चला गया था कॉम्विंग अभियान जिसमें अंतरगत सभी जो फरार स्थाई वारंटी और गिरफतारी वारंटी थे उनकी धर पकड़ की जा रही थी पूरे रात भर चले अभियान में पुलिस को करीब धाई सो से उपर फरार वारंटीयों को पकड़ने में सफलता प्राप्त हुई है जिसमें करीब 40 स्थाई वारंटी हैं और करीब 210-220 गिरफतारी वारंटी थे इसी कारवाई के दोरान जब एक गिरफतारी वारंटी को पकड़ने के लिए बिवारी की पुलिस टीम गई थी तो जो वारंटी था उसने और उनके घर की कुछ महिलाएं और अन्ने सदस्यों ने पुलिस पार्टी पे हमला किया लाठी टंडों से और एक ने कुलाडी सभी वार करने का प्रयास किया जिससे कुछ लोगों को चोड़ भी आई है इस पूरे घटना करम में चार आरोपियों को गिरफतार करके मामला दर्ज किया करके उनको मानिय नालया प्रसुत किया गया है और इसमें 6 आरोपियों की तलाश की जा रही है जल्दी इनमें गिरफतारी की जाएगी इस खबर में बस इतना ही मिलते ही दूसरी खबर में नया भारत दर्पन समाचार के साथ